राजस्तान में हीट वेव चल रही है और हीट वेव से लोगों की मोते हो रही हैं प्रदीश में सोच से भी कहीं अधिक ज्याता मोते हो रही हैं अकेले SMS में रोजाना की 20-25 डेट गोडीज आ रही हैं जिसमें से बहुत सी ऐसी डेट गोडीज है जो अंक्यात हैं उनका राजे सरकार के दवाव में तीन दिन के अंदर ही बिना पहचान किये उनका पोश्पार्टम किया जा रहा है आज की दिन भी 40-45 डेट गोडीज SMS होस्पिटल जेपुर में मोर्चरी में रखी वी हैं सरकार या आकड़े चुपा रही है और जब हाई कोट ने हीट वेव से होने वाली मोतों के उपर मुआवजा देने की आदेश दिये हैं उसके पाद से तो सरकार ने आनन फानन में जो अध्यात डेट बोडी जो हीट वेव से होते हुई हैं उनके आकड़े चुपाने के लिए उनकी पैचान चुपाने के लिए कि मुआवजा नहीं देना पड़े वो उनकी पोस्ट मार्टम करा करके बोडी को डिस्कोजोग कर रहे हैं मैं समझता हूं कि राजस्तान के सरकार मुख्यमंत्री जी इस मामले पप्पीरता से ले और हाई कोर्ट से भी हम लोग अग्रे करेंगे कि हाई कोर्ट इसमें पूर कड़े इस्टेक्शन इस रागे सरकार को दे जो हीट वेव से लोग को मचाने के लिए फिबन हो चुकी है और अब मुआउजा उनको नहीं दिया जाए इसके लिए प्रियास कर रही है इसलिए राजस्तान के सरकार पूरी तरीके से इस मामले में पहल हुई है हम लोग अग्रे करेंगे कि मानिये मुख्यमंत्री जी आप आखने मत चुपाईए हीट वेव से लोगों की पुचाव क के लिए प्रियास कीजिए और जो भी मोते हुई है उनकी पैचान करके उनको उचित मुआउजा हाई कोट के निर्देश के मताबिक आप दें तब ही राहत मिलेगी